सभी दोस्तों का welcome एक नई वीडियो में। तो दोस्तों आज हम आए हैं Khushboo Nursery पे और आज हम देखेंगे हमें यहाँ पे कौन-कौन से खुशबू वाले प्लांटों की खुशबू मिलती है। तो उससे पहले आप देख लीजिए नर्सरी पे आपको यहाँ पे क्या-क्या मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको हैंगिंग पोट और गमले मिल जाएंगे। प्लास्टिक पोट यहाँ पे बहुत ही सस्ते रेट पे आपको मिल जाएंगे। तो दोस्तों आज हम आपको गमले का प्राइस नहीं बताएंगे, आज हम यहाँ देखेंगे आपको कौन-कौन से फूलों वाले प्लांट नर्सरी पे मिल जाएंगे अगर आप अभी आते हैं, और उनके रेट बताएंगे। बस आपको एक सीन यहाँ का दिखा रहे हैं कि आपको कौन-कौन से गमले मिल सकते हैं, तो आप देख लीजिए। और दोस्तों आप अपने इस channel को subscribe ज़रूर कीजिए अगर पहली बार आए हैं, और दोस्तों अपने दोस्तों के साथ भी वीडियो शेयर कीजिए ताकि वो भी ऐसी नर्सरियों से आके अपने मनपसंद प्लांट या गमले ले जा सके। तो अब चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे हैंगिंग पोट आपको कई कलर के मिल जाएंगे, कई डिज़ाइन भी हैं। तो आप देख सकते हैं आप अपने मनपसंद के गमले यहाँ से ले जा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए ये ग्रीन नेट भी मिल जाएगी, अगर आपको ग्रीन नेट लेना है तो कहीं जाना नहीं पड़ेगा। यहाँ का एड्रेस मैं अभी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। तो अब चलते हैं अपने प्लांट के तरफ। तो दोस्तों ये है हमारे पहले नंबर पे, तो देख सकते हैं पिटूनिया। तो बहुत ही खूबसूरत ये फ्लावरिंग प्लांट है। इस प्लांट को कोई ज़्यादा इसका रेट भी नहीं है, बस बीस रुपये में ये प्लांट आपको किसी भी नर्सरी पे मिल जाएगा। अगर आप Khushboo Nursery पे आते हैं तो बीस रुपये का मिल जाएगा। ज़्यादातर नर्सरी पे यही रेट है, हो सकता है दस बीस रुपये इसका ऊपर नीचे और रेट हो सकता है। तो अभी Khushboo Nursery पे आते हैं तो बीस रुपये मिल जाएगा। इसमें कई कलर हैं दोस्तों, अपने मनपसंद कोई भी आप कलर ले सकते हैं। देख सकते हैं इसकी कोई ज़्यादा केयर भी नहीं है, तो आप इस प्लांट को ले जाके हैंगिंग पोट वगैरह में लगा सकते हैं। तो देख सकते हैं बहुत सारे कलर के हैं प्लांट, तो आप इनको बाय कर सकते हैं Khushboo Nursery पे बीस रुपये प्लांट। अब आते हैं गुलाब पे। तो दोस्तों सर्दियों का फेवरेट जो फ्लावर है वो है गुलाब, और फूलों का राजा भी है गुलाब। तो गुलाब क्यों ना लगाएं दोस्तों, यही टाइम है गुलाब लगाने का। अगर आप लोगों को गुलाब पसंद है तो दोस्तों आप नर्सरी से सत्तर रुपये इंग्लिश गुलाब ले जा सकते हैं। देख सकते हैं ये इंग्लिश रोज है, इसमें कई कलर आते हैं। देख सकते हैं इनकी खूबसूरती भी बहुत ही गजब लगती है, तो आप इन्हें भी ले जा सकते हैं। अगर आपको गुलाब की केयर नहीं मालूम है तो हमारे channel पे और वीडियो हैं, तो आप उनको देख सकते हैं, जिससे आप अपने गुलाब की अच्छे से केयर कर सकें। और हमारे channel को भी subscribe करें ताकि आपको आगे की जानकारी मिलती रहे।
नेक्स्ट प्लांट है हमारा दोस्तों सलाद पत्ता। तो ये प्लांट दोस्तों सलाद पत्ता के नाम से ही जाना जाता है नर्सरियों पे। तो आपके एरिया में नर्सरी पे इसको क्या कहते हैं कमेंट करके बताइए। तो आपको ये दो कलरों में मिल जाता है। तो देख सकते हैं ये पॉली बैग में लगा है, जो कि तीस रुपये प्लांट है। तो आप इसको ले जा सकते हैं। देख सकते हैं काफ़ी खूबसूरत प्लांट है। तो चलते हैं नेक्स्ट प्लांट की तरफ। इस प्लांट का नाम है साल्विया। देख सकते हैं ये प्लांट आपको नर्सरी पे बीस रुपये मिल जाएगा। देख सकते हैं इसके एकदम ऊपर के साइड पे एक स्टिक निकलती है जिस पे ढेर सारे फ्लावर लगते हैं। काफ़ी खूबसूरत प्लांट है। तो देख सकते हैं छोटे से पॉली बैग में लगा है। तो देख सकते हैं इसमें ये चार इंच का पॉली बैग है और देख सकते हैं इसमें ये एक प्लांट लगा हुआ है, बीस रुपये प्राइस है। तो आप इसे भी ले जा सकते हैं। winter का बहुत अच्छा फ्लावरिंग प्लांट है। तो आप देख सकते हैं इनकी खूबसूरती बहुत ही अच्छी लग रही है। तो आप बस इनको ले जा सकते हैं और अपने टेरेस गार्डन को खूबसूरत बनाइए। तो दोस्तों नेक्स्ट प्लांट है सिलोसिया। तो देख सकते हैं ये कई कलरों में आपको मिल जाएगा। काफ़ी खूबसूरत कलर इनके लगते हैं फ्लावर के। तो देख सकते हैं ये प्लांट आपको नर्सरी पे बीस रुपये मिल जाएगा। तो इसमें आपको कई कलर मिल जाते हैं, आप अपने मनपसंद का कलर ले सकते हैं। मेरा फेवरेट कलर रेड है, तो देख सकते हैं रेड बहुत ही खूबसूरत कलर लग रहा है। तो मैं इसमें से एक रेड कलर ले जाऊंगा। और इधर देखिए ये गुलाबी कलर है, ये भी बहुत ही प्यारा कलर लग रहा है। तो आप इसे भी देख सकते हैं। महरून कलर भी आपको इसमें बहुत ही आराम से मिल जाता है। तो आप अपने मनपसंद कलर ले जा सकते हैं। इसको दोस्तों दस इंच के गमले में लगाए तो बहुत अच्छे से चलेगा। दोस्तों नेक्स्ट प्लांट है हमारा देंतस। देख सकते हैं इसमें भी आपको कई शेड मिल जाते हैं और कई आपको कलर मिल जाते हैं। तो आप अपने मनपसंद ले जा सकते हैं प्लांट। इसकी भी प्राइस दोस्तों बीस रुपये है। दोस्तों बहुत अच्छी बात है, ये प्लांट बहुत ही सस्ते रेट पे हमको मिल जाते हैं बीस रुपये। तो देख सकते हैं इसमें दोस्तों आप जब भी ले जाएं तो दो कलर का ले जाएं, क्योंकि वो बहुत ही अच्छा लगता है। तो आप देख सकते हैं, बाकी आप अपने मनपसंद से ले जा सकते हैं। दोस्तों इसकी भी प्राइस बीस रुपये है, तो आप देख सकते हैं। दोस्तों मेरी नर्सरी की वीडियो आपको कैसी लगती है आप एक लाइक करके ज़रूर हमें बताया करें। और दोस्तों कुछ भी आपको कहना हो तो कमेंट कमेंट में आपके सवालों के हम जवाब को इंतज़ार करते हैं। तो आप कुछ भी कहना हो आप कमेंट में कह सकते हैं। आपको हमारी वीडियो कैसी लग रही है। तो दोस्तों नेक्स्ट प्लांट है, देख सकते हैं मिर्च का। तो दोस्तों ये देखिए इसमें आपको मिर्चें देखिए लगी हुई हैं। तो दोस्तों ये प्लांट भी बीस रुपये प्लांट है, तो आप देख सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वेजिटेबल्स लगाना बहुत पसंद है, सब्जियां अपने टेरेस गार्डन पे, तो इन प्लांटों को ले जा सकते हैं। दस इंच के गमले में आप लगाते हैं तो बहुत अच्छे से फ्रूटिंग करेंगे।
तो देख सकते हैं, कोई भी प्लांट आप लेते हैं तो हर किसी पे फ्रूटिंग हो रही है, देख सकते हैं। देख सकते हैं इस पर फ्लावरिंग भी हो रही है। तो आप इस मिर्च के प्लांट को भी आप बीस रुपये में ले जा सकते हैं, देख सकते हैं। दोस्तों बस इनको फुल सनलाइट की बहुत ज़रूरत होती है, क्योंकि जितने सब्जियों वाले प्लांट है, फ्रूटिंग प्लांट, इनको सब्जियों को सबको धूप की बहुत ज़रूरत होती है, तो आप इन प्लांटों को धूप में रखें। नेक्स्ट प्लांट है दोस्तों हमारा जाफरी, जो कि बीस रुपये में आपको नर्सरी पे मिल जाता है, देख सकते हैं।
शिव गार्डन।
दोस्तों इस प्लांट की बहुत ही धीमी धीमी खुशबू आती है और ये खासियत है, इस प्लांट को आप लगाते हैं तो आपके घर के आसपास ज़्यादा मच्छर नहीं आते हैं। तो इधर देखिए दोस्तों, ये है मैरीगोल्ड, देख सकते हैं। तो ये प्लांट आपको बीस रुपये मिल जाता है, इसकी भी प्राइस बीस रुपये इन्होंने रख रखी है। तो देख सकते हैं इसमें भी आपको दो कलर मिल जाते हैं और अगर हाइब्रिड लेना चाहते हैं तो वो भी मिल जाएगा। ये प्लांट मार्च तक बहुत आराम से चलता है। तो दोस्तों आप आपको अब हमारी वीडियो देख के कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो एक लाइक तो बनता है। और दोस्तों जल्दी हम मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम आपको मिलेंगे, आपको दिखाएंगे कि कैसे गमले तैयार होते हैं सीमेंट के। तो वीडियो मिस ना कर सके इसलिए channel ko subscribe कीजिए और ये स्क्रीन पे वीडियो भी आप प्ले कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।